मुगल सल्तनत के इतिहास की सबसे महँगी शादी, जो आठ दिनों तक चली और जिसमें दुल्हन ने आठ लाख का लहंगा पहना था। जी हाँ, मुगल सल्तनत अपने जोकों और शौक के लिए जाना जाता है। इतिहास में मुगल बादशाह से जुड़ी कई दिलचस्प किस्से कहानियाँ हम अक्सर सुनते आए, लेकिन क्या कभी आपने ये सोचा है कि मुगल सल्तनत में सबसे महँगी शादी कौन सी है? आज हमको बता आज हम आपको बताएँगे कि दारा शिकोह जो मुगल सल्तनत में सबसे महँगी शादी करने वाले राजकुमारों में से। मुगल बादशाह शाहजहाँ अपनी बेगम मुमताज़ से बेपनाह मोहब्बत के लिए याद किए जाते। उनको अपने बेटे दारा शिकोह से भी काफ़ी लगाव था और वो अपनी नज़रों से उन्हें ओझल नहीं होना देना चाहते थे। यही वजह रही कि उन्हें सैन्य अभियानों में कभी नहीं भेजा गया, जबकि उनके दूसरे बेटे बादशाह औरंगज़ेब कई सैन्य अभियानों का नेतृत्व करते थे। बाद में कई सालों तक उन्होंने बादशाहत भी की थी। इतिहासकारों की माने तो दारा शिकोह को कम राजनीतिक समझ करार दिया, जबकि औरंगज़ेब अपनी कूटनीति राजनीति के लिए जाने जाते थे। बावजूद इसके दारा शिकोह ने दारा शिकोह को अचानक अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया, जिसके बाद शिकोह और औरंगज़ेब के बीच में संबंध बिगड़ गए। वहीं इतिहास के पन्नों को अगर पलटें तो हम पाएँगे कि दारा शिकोह भले ही राजनीतिक दाव पेच के कच्चे रहें, लेकिन उनके अंदर कई खूबियाँ मौजूद थी, जिसको हम अविक चंद्रा की किताब Dara Shikoh the man who would be king के मुताबिक दारा शिकोह एक शानदार कवि थे, धर्मशास्त्री थे, सूफी मत के उपासक थे और उनके अंदर प्रशासनिक और सियासत में दिलचस्पी नहीं थी। लोगों की चालों को समझने और उनको पहचानने के मामले में उनको कमज़ोर माना जाता था। फिलहाल इस सब के बावजूद बादशाह शाहजहाँ अपने शहजादे की मोहब्बत में उसे बादशाहत सौंप दी थी। वहीं शाहजहाँ को शिकोह के लिए उनकी मोहब्बत का अंदाज़ा आप उनकी शाही शादी से भी कर सकते हैं। शाहजहाँ के बेटे दारा शिकोह की शादी नादिरा बानो से तय हुई थी। यह तारीख थी 1633 की। स्थान था आगरा, जहाँ पे इस शादी को करार होना पाया गया था। बादशाह अपने साहबजादे की शादी में कोई कमी नहीं देखना चाहते थे और वो मुमताज़ की मौत के बाद किसी भी समारोह में शामिल होने के लिए पहली बार जा रही थी। शादी के बारे में इतिहासकार कहते हैं कि शादी में कुल बत्तीस लाख रुपए खर्च हुए थे। शादी की आधी रकम 16 लाख रुपए दारा शिकोह की बहन जहां आरा बेगम अपने पास से देती। जहां आरा अपनी मां मुमताज़ की मौत के बाद अपने भाइयों का ख्याल एक माँ की तरह रखती है। वे उनसे बेपनाह मोहब्बत करती है। इस शादी के बारे में कहा जाता है कि यह शादी का सिलसिला आठ दिनों तक चला, जिसमें विभिन्न प्रकार की दावतें दी गई थी। शादी के दिन जो लहंगा दुल्हन ने पहना था, उनकी कीमत भी आठ लाख रुपए थी। वहीं दारा शिकोह भी अपनी पत्नी नादिरा से बेपनाह मोहब्बत करते थे। वो सुंदर थी, उनकी वफादारी, उनके प्रेम ने दारा शिकोह का मन मोह लिया था। तो इस प्रकार से दारा शिकोह और नादिरा की शादी को भारतीय मुगल इतिहास में सबसे महंगी शादी के रूप में जाना जाता है।